अभिनव बुद्धाय, मैं करण बुद्ध और आप देख रहे हैं बुद्ध। डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर कहते हैं, इस्लाम से बौद्ध धर्म का को तो अब कोई खतरा नहीं है, लेकिन ब्राह्मण से है। ब्राह्मण बौद्ध धर्म का सबसे ताकतवर विरोधी था होगा। ब्राह्मण चाहे जो रंग धारण करे, वह चाहे जिस दल में रहे, वह रहेगा ब्राह्मण ही। इसका कारण यह है कि ब्राह्मण श्रेणीकृत सामाजिक असमानताओं को बनाए रखना चाहता है, क्योंकि इसी श्रेष्ठकृत असमानता ने ही ब्राह्मण को उठाकर सबसे ऊपर आसीन कर दिया है। बौद्ध धर्म समानता में विश्वास करता है या उनकी प्रतिष्ठा और शक्ति की जड़ें ही खोद डालता है। वो यह कारण है कि ब्राह्मणों से, ब्राह्मणों को इससे नफरत है। बहुत संभव है कि यदि ब्राह्मणों को बौद्ध धर्म की पुनर्वापसी के आंदोलन का नेतृत्व करने दिया जाए तो वे अपनी शक्ति का प्रयोग इसे नष्ट करने या दिग्भ्रमित करने में लगा देंगे। इसलिए कम से कम अपने, कम से कम हमारे आंदोलन के शुरुआती चरणों में चरणों में उन्हें उनकी शक्तिशाली स्थितियों से बाहर करना बहुत ज़रूरी है, ऐसा डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर कहते हैं। डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर कहते हैं, इस्लाम से बौद्ध धर्म को तो अब कोई खतरा नहीं है। आपको जानकारी कैसी लगी इसके बारे में कमेंट जरूर करें। जय भीम, नमो बुद्धाय।